Hello friends, welcome my YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। फिर से हम एक नई वीडियो के साथ आ चुके हैं, एक नई अपडेट के साथ आ चुके हैं। जो आज की जो हमारी वीडियो होने वाली है बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है और एक ऐसे स्टेट से होने वाली है जहां पर सैलरी पे स्केल बहुत ही अच्छा रहता है, बहुत ही बेस्ट रहता है। तो आज हम बात करेंगे हमारी इस वीडियो के अंदर staff nurse की वैकेंसी से रिलेटेड, और यह staff nurse की वैकेंसी कहाँ से आई है, बहुत ही अच्छे स्टेट से, Haryana से देखने को मिल रही है, यानी कि Haryana के staff nurse की वैकेंसी है। आप सभी को पता है कि Haryana के अंदर जो पे स्केल रहता है वो सैलरी का बहुत अच्छा रहता है। तो इससे पहले मैं आप सभी को बता दूं, हमारे WhatsApp group से जुड़ जाइए। WhatsApp group का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया गया है। ऐसी ही Haryana से रिलेटेड न्यू न्यू इन्फॉर्मेशन आपको टाइमली पहुंचाते रहेंगे हम। तो चलिए हम देखते हैं ये वैकेंसी कहाँ से निकल रही है। District health and family welfare society district Panipat, यानी कि Haryana का जो डिस्ट्रिक्ट है एक, यानी कि एक डिस्ट्रिक्ट है पानीपत, वहाँ से ये वैकेंसी निकली है और यह वैकेंसी staff nurse की वैकेंसी है। ठीक है, तो देख लीजिए advertisement, district health family welfare society district Panipat invite the application on the prescribed format from the eligible candidate for filling up the following vacant position की डिस्ट्रिक्ट पानीपत की ओर से आप सभी को एक एप्लीकेशन प्रिस्क्राइब किया गया है। जो भी कैंडिडेट एलिजिबल है वो क्या कर सकते हैं, इस वैकेंट पोस्ट यानी कि जो वैकेंट पोस्ट है इनको अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, एंड जो भी सिलेक्टेड क्राइटेरिया हैं वो सिविल सर्जन ऑफिस में Panipat of Haryana national health mission के तहत यह वैकेंसी निकाली गई है। आप सभी को मैं बता दूं। तो हम देख लेते हैं इस वैकेंसीज के अंदर कि क्या क्या इसके अंदर कंप्लीट डिटेल दी गई है। Candidate must go through the instructions upload, यानी कि अगर आपको और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लेनी है तो इसकी जो nhm haryana की जो वेबसाइट है W W dot nhm haryana dot G O V dot in पर जाकर आप विजिट कर सकते हैं। वहाँ से अच्छे से आप क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं। तो हम देख लेते हैं यहाँ पर staff nurse की पोस्ट आपको बताऊँ मैं ट्वेंटी नाइन पोस्ट है, यानी कि उनतीस पोस्ट इसके अंदर क्या दी गई है, staff nurse की पोस्ट निकाली है पानीपत डिस्ट्रिक्ट की तरफ से। इसके अंदर अलग अलग कैटेगरी के अंदर अलग अलग डिवाइडेशन किया गया है। जैसे जनरल की तेरह पोस्ट दी गई हैं, एससी की पाँच पोस्ट दी गई हैं, बीसीए की तीन पोस्ट दी गई हैं, बीसीबी की दो दी हैं, जनरल एक्स सर्विसमैन यानी कि जनरल जो पहले से एक्स सर्विसमैन उनकी दो पोस्ट हैं, एससी एक्स सर्विसमैन की एक पोस्ट है, बीसीए एक्स सर्विसमैन की एक पोस्ट है। ऐसे करके टोटल इसमें जो वैकेंसी निकाली गई है वो twenty nine twenty nine vacancy इसके अंदर क्या गई है, निकाली गई हैं। साथ ही साथ हम आपको बता दें कि नेम ऑफ the post इसके अंदर ये देख लीजिए आप, डिवाइडेशन किया गया है कि कितनी वैकेंसी इसके अंदर दी गई है। अगर प्रोग्राम के नेम की बात करूँ, यानी कि कुछ वैकेंसीज हैं जो प्रोग्राम के नेम के अंदर डिवाइडेड गई हैं, आप अच्छे से इन्हें देख लीजिएगा। अब हम मेन बात करते हैं एलिजिबल क्राइटेरिया के बारे में कि कौन कौन कैंडिडेट हैं Haryana के जो क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं इस वैकेंसी को। तो सबसे पहले बीएससी नर्सिंग या GNM course from the recognise institute by the government, यानी कि जो भी कैंडिडेट इस फॉर्म को भरना चाहता है वो क्या होना चाहिए, या तो बीएससी नर्सिंग होना चाहिए या फिर जीएनएम नर्सिंग होना चाहिए। ठीक है, यानी कि कोई भी कोई भी इंस्टीट्यूट से क्या होना चाहिए, बीएससी नर्सिंग और जीएनएम नर्सिंग होनी चाहिए। दूसरा देते हैं registered with the nurse Haryana nurses registration counselling, और साथ में किस कहाँ से रजिस्टर्ड होना चाहिए, रजिस्टर्ड होना चाहिए हरियाणा नर्सिंग काउंसिल, यानी कि हरियाणा नर्सिंग काउंसिल से कैंडिडेट क्या होना चाहिए, रजिस्टर्ड होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं इसका जो पे स्केल है वो कितना रहने वाला है। तो इस वैकेंसी का जो पे स्केल रहेगा वो तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये रहने वाला है, यानी कि जो इसकी सैलरी रहने वाली है वो तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ के हिसाब से इसकी सैलरी रहने वाली है। एलिजिबल क्राइटेरिया मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। पोस्ट के बारे में मैंने आपको बता दिया है, ट्वेंटी नाइन पोस्ट हैं। और इसके अंदर कुछ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो वैकेंसी से रिलेटेड होती हैं ये देख लीजिए आप, यहाँ से ध्यान से देख लीजिएगा। इनकी last date of the submission of the completed application form, यानी कि जो लास्ट डेट है फॉर्म कंप्लीट करने की वो है सात फरवरी, यानी कि सात फरवरी तक क्या कर सकते हैं आप फॉर्म को कंप्लीट कर सकते हैं या फॉर्म को भर सकते हैं। उसके बाद हरियाणा के अंदर एक सबसे अच्छी चीज़ यह देखने को मिलती है कि साथ ही साथ इसके अंदर सब कुछ दे दिया जाता है, यानी कि लास्ट डेट आपको दे दी गई कि सात फरवरी चार पी एम तक आप फॉर्म भर सकते हैं। उसके बाद आपका जो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा वो पंद्रह फरवरी को होगा, ये देख लीजिए अच्छे से, यानी कि जो पंद्रह फरवरी को क्या होगा डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा। उसके बाद date of the test and interview, यानी कि आपका टेस्ट कब रहेगा वो सोलह फरवरी को क्या रहेगा आपका इंटरव्यू रहेगा, यानी कि इंटरव्यू आपका क्या रहेगा सोलह फरवरी को आपको इंटरव्यू देना पड़ेगा, ठीक है। ये देखिए इसमें सिविल सर पानीपत के सिविल सर्जन के साइन है, ठीक है, ये सब डीपीएम एंड डीएम सभी के इसके अंदर साइन दे रखे हैं। उसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दे रखे हैं यहाँ पे, ये इंस्ट्रक्शन पढ़ना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो देख लीजिए इसके अंदर मेन मेन इंस्ट्रक्शन मैं आपको बता देता हूँ। No T D A will be paid for coming written या टेस्ट, यानी कि जब आप इंटरव्यू देने जाओगे या एग्जाम देने जाओगे तो उसका टी डी ए आपको बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, इसके अंदर स्पष्ट लिखा हुआ है। और जो Complete application form will be accepted office of the civil surgeon Panipat on the working days per schedule from now M चार पी एम, यानी कि जो भी एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट होंगे वो नौ एम से लेकर चार पी एम तक क्या होंगे वहाँ पर सबमिट किए जाएंगे। उसके बाद हम नेक्स्ट कर लेते हैं एक इम्पोर्टेंट चीज़ के बारे में कि इसका जो एज लिमिट है वो कितना रहने वाला है, यानी कि सबसे मेन चीज़ तो यही होती है कि इसकी जो एज लिमिट है इस वैकेंसी की वो कितनी रहने वाली है। तो आप सभी इसके अंदर देख लीजिए, इसकी जो एज लिमिट रहेगी मिनिमम, यानी कि मैं मिनिमम एज लिमिट की बात करूँ तो एटीन रहेगी, यानी कि अठारह ईयर्स रहेगी। अगर मैक्सिमम लिमिट एज लिमिट की बात करूँ तो फोर्टी टू यानी कि बयालीस ईयर इसकी क्या रहेगी मैक्सिमम एज, एज लिमिट रहेगी और मिनिमम एज लिमिट रहेगी, ठीक है। उसके बाद हम नेक्स्ट देख लेते हैं इसके अंदर की जो एडिशनल यानी कि फॉर the, अगर आपको कोई और इन्फॉर्मेशन चाहिए या फिर इससे अधिक आपको अगर कोई जानकारी मिलती ही दी जाती है या आप जानना चाहते हैं तो ये कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए हैं पानीपत एन एच एम यानी कि जो वैकेंसी निकाली है वहाँ से ये क्या है कॉन्टैक्ट नंबर है, यहाँ से आप कॉल करके या कॉन्टैक्ट करके और इन्फॉर्मेशन इस वैकेंसी के बारे में जानना चाहते हैं तो वो ले सकते हैं। Thank you so much video देखने के लिए। अगर वीडियो अच्छी लगती है और इन्फॉर्मेटिव लगती है तो वीडियो को शेयर करें, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। जय हिंद, जय भारत।